तो भाई Indian coast guard D B G D यांत्रिक के लिए बहुत सुनहरा मौका है और आप सभी लोग अप्लाई कर सकते हैं इंडियन Coastguard के लिए। और ये बम्पर भर्ती है, कोई ज़्यादा अमाउंट में भर्ती नहीं है, लेकिन फिर भी मौका मिल रहा है उतना ही काफ़ी है। हम लोग को चाहिए सिर्फ मौका और हम लोग एग्जाम क्रैक करेंगे। तो चलिए चार जनवरी से लेकर चौदह जनवरी तक फॉर्म को फिल कर देना है सभी स्टूडेंट्स को। और जो मेन डाउट्स है, सेंट्रल ओबीसी कैसे बनवाएं और ईडब्ल्यूएस कैसे बनवाएं, तो आप सभी को बता दूं कि बहुत ही सिंपल प्रोसेस है, न तो मैं जानता हूं और न ही आप जानते हैं, लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी है जो आप बहुत आसानी से कर सकते हैं। आप किसी भी स्टेट से हैं तो बनवा सकते हैं। दोस्तों सिंपली आपको आना है, ई डिस्ट्रिक्ट सर्च करना है। अगर आप ई डिस्ट्रिक्ट सर्च करोगे तो यहाँ पर देख सकते हो e district UP government dot in, इस पर इस पर आपका बन जाएगा। और भाई कैसे बनाना है मुझे तो नहीं पता, और ये आप अपने नज़दीकी साइबर वाले के पास जाइए, बिल्कुल आपको अच्छे से बता दिया जाएगा। और यहाँ पर देख सकते हो सिटीजन, मतलब बहुत तरह का फीचर्स दिया गया है इस साइट में। तो इसी तरीके का मैं आपको बता देता हूँ कि मतलब ई डिस्ट्रिक्ट जो होता है उड़ीसा के लिए अलग होता है, वेस्ट बंगाल के लिए देखिए ये बिहार के लिए हो गया, फिर से ये वेस्ट बंगाल के लिए ई डिस्ट्रिक्ट बिहार के लिए भी है, और बिहार के लिए एक R T P S official site होता है, तो देख लीजिए। और साथ में आपको बता दूं कि ये वेस्ट बंगाल के लिए है ई डिस्ट्रिक्ट। तो मतलब कहने का मतलब ये आप अपने से अप्लाई नहीं कर सकते हैं दोस्त, अपने से अप्लाई कीजिएगा, बहुत तरीके का टर्म्स है, मतलब अपने से अप्लाई नहीं कीजिएगा, अपने से अप्लाई कीजिएगा तो गलत हो सकता है। इसलिए अपने नज़दीकी नज़दीकी साइबर के पास जाइए और वो साइबर जो मतलब अच्छे जानकारी रखता है, ऐसे नहीं कि किसी भी साइबर वाले के पास चले जाइएगा और बिल्कुल वो आपका फॉर्म गलत मतलब भर दे। तो भाई एक चीज़ और मैच कीजिएगा, जो नेम है बिल्कुल सेम रहना चाहिए आपके Caste Certificate पे, जो आपके टेंथ और आधार कार्ड, मतलब हर एक डॉक्यूमेंट पे एक चीज़ मैं आपको यहाँ पर क्लियर कर देता हूँ कि जो आपका नेम है आपके सभी डॉक्यूमेंट्स पे सेम होना चाहिए। ऐसा नहीं है कि मान लीजिए आपका नाम श्याम है तो किसी में ऐसे लिखा हुआ है और किसी में ऐसे लिखा हुआ है, तो ये बिल्कुल गलत है। आपको बता देता हूँ, अगर इंग्लिश में सही है तो थोड़ी हद तक चीज़ें ये मानी जाएगी, लेकिन अगर हिंदी में ऐसे है तो ये बिल्कुल गलत है। तो इस तरीके का होता है, तो आप अपना इस तरीके से Caste Certificate बनवा सकते हैं। दूसरी बात, भाई आप सभी को बता दूं कि बिल्कुल भी देरी मत कीजिए, अभी और आज ही जाकर साइबर में आप अपना अप्लाई कर दीजिए, ताकि जब आप साइबर में जाकर अप्लाई करवाओगे अनुभवी द्वारा तो मतलब उन लोगों को इतना तो एक्सपीरियंस है बनाते बनाते कि मतलब वो आपका 10 से 11 दिन में बिल्कुल बन के आ जाएगा। 11 दिन नहीं बल्कि 15 दिन भी लगता है, तो ये चीज़ें कोई भी दिक्कत नहीं है दोस्त। हमें चार जनवरी से लेकर चार जनवरी से लेकर चौदह जनवरी तक का टाइम दिया गया है, तो आप सभी लोग बिल्कुल भी देरी ना करें, ऐसा ना झिझकें कि मतलब टाइम बहुत कम है, दस दिन में नहीं बनेगा। दस दिन टाइम नहीं है, बल्कि इसके अंदर अगर किसी भी डेट को बनता है तो आपका बहुत अच्छा है, मतलब आप अप्लाई कर देंगे अपने कैटेगरी से। और हाँ, मान लीजिए आपका Caste Certificate नहीं बन पाया तो क्या मैं अप्लाई नहीं करूँगा? तो आप ऐसी गलती बिल्कुल मत करना, आप अप्लाई कर सकते हो। और किस तरीके अप्लाई कर सकते हो, कौन सी कैटेगरी डालोगे, तो आप जनरल कैटेगरी डालोगे। ऐसा नहीं कि आप जनरल जरूर होना ज़रूरी है, नहीं, ये कैटेगरी है। आ, आप कोई भी Caste Certificate नहीं बना तो आप जनरल कैटेगरी डाल सकते हो। यही है कि आपकी कैटेगरी का आपको लाभ नहीं मिलेगा, ऐसी कुछ चीज़ें हैं। तो ये देखिए अलग-अलग सबका होता है पोर्टल, आप लोग देख लीजिए, आप लोग पता कर लीजिए। देखिए सेंट्रल लेवल का मतलब क्या होता है, सेंट्रल लेवल का मतलब ये होता है आपका जो ये बनता है OBC Certificate, ये तीन चीज़ों से बनता है। एक राजस्व होता है, राजस्व राजस्व हो, होता है, और एक अनुमंडल होता है, अनुमंडल आप लोग जानते होंगे, और तीसरा होता है जिला। तो यही मेन सेंट्रल लेवल यही होता है दोस्त। आपको बता दूं कि सेंट्रल लेवल इसी को कहते हैं, जिला से बनवाना है आपको। तो कैसे बनेगा, क्या करना है, जो भी है मैं इस वीडियो में बता दिया कि जल्दी से नज़दीकी साइबर जो अच्छी जानकारी रखता है उसके पास जाइए और बिल्कुल आप बोलिए कि इंडियन Coastguard के लिए फॉर्म भरवा, भरवाना है, तो मतलब आप थोड़ा अच्छा से भरिए, ऐसा नहीं कि गलती कर दीजिए और इसकी वजह से फिर हमें सारा मेहनत बर्बाद करना पड़े। तो आप लोग सोच समझ के फॉर्म जल्दी से भर दीजिए, और अगर नहीं भी भराता है तो कोई बात नहीं, जनरल से तो डाल ही सकते हैं। तो ये कुछ चीज़ें हैं और जो कि मैंने बताया। अगर कोई भी डाउट रहता है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो। और दोस्तों आप सभी को बता दूं कि बहुत जल्द एक होने वाला है गिव अवे, जिसमें आप सभी लोग पार्टिसिपेट करेंगे और सभी लोग को कुछ ना कुछ मिलेगा। तो ये गिव अवे करें या ना करें आप लोग ज़रूर कमेंट बॉक्स में बताइए, और इस गिव अवे का डेट क्या रहेगा वो भी आप बता सकते हैं, नहीं तो मैं आपको एक डेट में इस गिव अवे को कंडक्ट करवाऊंगा और बिल्कुल आप सभी को लाभ मिलेगा। दोस्तों अगर आप कोई भी डिफेंस एग्जाम की तैयारी करते हो तो आप एक काम कर सकते हो, आप अपना टेस्ट सीरीज लगाना बहुत ज़रूरी है आप सभी को। तो आप Navy Pur फिफ्टी कोड लगाकर Navy Pur fifty fifty code लगाइएगा तो आपको इंस्टेंट फिफ्टी परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा। परीक्षा ऐप पर ये टेस्ट अवेलेबल है। और रही बात परीक्षा ऐप को, आप गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं। सिंपली इसमें साइन इन कर लेना है और उसके बाद जो भी कोर्स आपको चाहिए सिलेक्ट करके उस पर बाई नाउ करना है और इसमें कूपन कोड अप्लाई करना है Navy Pur फिफ्टी। तो सो चलिए आज की वीडियो में इतना ही, मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, thanks for watching.